Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की pick a card reading है और आज का जो टॉपिक है वो बहुत रिक्वेस्टेड था, बहुत टाइम से ये वाली रिक्वेस्ट आ रही थी, ex or next, who is coming towards you. तो अगर आप सिंगल हैं, आप रिलेशनशिप में हैं, आप मैरिड हैं, आप दूसरी शादी करना चाहते हैं, सब लोगों के लिए रीडिंग ओपन है। सो हम देखेंगे ये कि कौन आपकी तरफ आ रहा है, आपके एक्स आ रहे हैं, आपके पास से कोई आ रहा है या कोई नया इंसान आपको परस्यू करने वाला है, क्या होने वाला है आप लोगों की लव लाइफ में आगे, कौन आपकी तरफ आ रहा है, ये हम जानेंगे। सो, शुरुआत से पहले मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि ये कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताएंगे। आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच। आप लोगों ने मुझे जितना प्यार दिया है, सपोर्ट किया है, I truly deeply appreciate each one of you and I love you all so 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 much. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है और वीडियो को लाइक ज़रूर दिया करें, इससे चैनल को ग्रो करने में हेल्प मिलती है। तो फ्रेंड्स, हमें तकरीबन तीन साल हो चुके हैं, चौथा साल शुरू होने वाला है और अभी तक हमारी हंड्रेड के फैमिली कंप्लीट नहीं हुई है। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करें, लाइक करें। जितना आप वीडियोस को लाइक करेंगे उतना ग्रो करता है चैनल, उतना ज़्यादा रिकमेंडेशन में जाता है और फिर उतना ज़्यादा आगे बढ़ता है। सो, ज़रूर लाइक करना है वीडियो को। सो, आप लोगों ने नोटिस कर लिया होगा कि ये कितने सारे बड़े हैं, ये मैंने नए बनाए हैं बिकॉज़ वो पुराने हो गए थे बहुत ज़्यादा। सो आई थॉट कि कुछ डिफरेंट होना चाहिए। तो आपके पास तीन ऑप्शंस हैं हमेशा की तरह। A to I is option number one, J to R option number two, S to Z option number three. I really hope आपको ये पसंद आए। सो, जहाँ पर आपका या आपके पार्टनर का नेम इनिशियल आता है, बल्कि इसमें तो आपने अपना ही नेम इनिशियल सेलेक्ट करना है, आपने अपने नाम के पहले लेटर से देखना है क्योंकि हमने तो ये देखना है कि कौन आ रहा है आपकी ज़िंदगी में। सो, अपना नेम इनिशियल सेलेक्ट कर लीजिए, जहाँ पर आता है वहाँ पर आपकी रीडिंग है। सो, बाकी लोगों के लिए तीन कार्ड्स हैं। ऑप्शन नंबर वन है knight of pentacles, option number two है knight of wands, option number three है नाइट ऑफ कप्स। सो देख लीजिए, तीनों के टाइम स्टैम्प्स डिस्क्रिप्शन में हैं, वन टू एंड थ्री। आप स्किप करके अपना आंसर देख सकते हैं। अगर आप दो पाइल देखना चाहते हैं, तीनों देखना चाहते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, जैसे आपका दिल करता है वैसे आप सिलेक्शन कीजिएगा। मैं स्टार्ट करूंगी ऑप्शन नंबर वन से। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन यानी कि ए टू आई सेलेक्ट किया है नाइट ऑफ पेंटिकल्स के साथ, ये आपकी रीडिंग होने वाली है और हम देखेंगे कि who is coming towards you, कौन आ रहा है आपकी ज़िंदगी में, एक्स और नेक्स्ट। कोई नए इंसान आ रहे हैं आपकी ज़िंदगी में या कोई आपके पास्ट से आ रहा है या कोई ऐसा इंसान जो ऑलरेडी आपकी लाइफ में है वो आपको परस्यू करने वाले हैं। कौन आ रहा है आपकी लव लाइफ में, कौन आपको प्रपोज कर सकता है, कौन आपको रिलेशनशिप ऑफर कर सकता है, क्या होने जा रहा है आपकी लव लाइफ में।
स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा ग्रुप वन की लाइफ में Kon Aa Raha Hai। तो सबसे पहले हमारे पास आया है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। Kon Aa Raha Hai? किंग ऑफ वॉन्ड्स। वाओ, तो ये कोई किंग ऑफ वॉन्ड्स आपको परस्यू करने वाला है। सो, आपकी पर्सनैलिटी यहाँ पर आ रही है बहुत ही ज़्यादा नर्चरिंग। आप लोग बहुत ज़्यादा फैमिली ओरिएंटेड हैं, आप लोग बहुत ज़्यादा ख्याल रखने वाले, केयरिंग किस्म के लोग हैं। वाओ, ओ माय गॉड, दो लोग आपको परस्यू करने वाले हैं ग्रुप वन। अभी मैं आपको इनकी ट्रेट्स भी बताती हूँ। कोई तो आपका सीक्रेट एडमायरर हो सकता है जिनके दिल में बहुत टाइम से आपके लिए फीलिंग्स थी, और कोई इंसान तो आपको मैरिज ऑफ़र करने वाला है, प्रपोजल ऑफ़र करने वाला है, आपकी फैमिली को अप्रोच करने वाले हैं, आपके लिए रिश्ता आने वाला है लिटरली। एक तो कोई इंसान ऐसा है जिसके दिल में आपके लिए बहुत प्यार है, जो काफ़ी टाइम से आपका वेट कर रहे हैं या आप काफ़ी टाइम से उनका वेट कर रहे हैं। सो, बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं आप लोगों के लिए, मैं सब आपको बताऊंगी अभी बारी बारी, बट एक दफ़ा हम ये सारे कार्ड्स निकाल लें। वाओ, आपके लिए लिटरली I feel के मैरिज प्रपोजल आ रहा है, या फिर आप लोगों की शादी होने वाली है। कुछ लोगों की तो लव मैरिज होने वाली है, अरेंज भी हो सकती है, बट I really feel कि आपकी तो शादी होने वाली है नेक्स्ट। आप में से कुछ लोग सिंगल भी हो सकते हैं और लिटरली आप लोगों का रिश्ता आ सकता है। हो सकता है आप किसी पार्टी पर गए थे, किसी और की शादी में गए थे, वहीं पर आपको पसंद किया गया था, किसी सेलिब्रेशन में आप गए थे और वहीं पर आपको पसंद किया था किसी ने और वहीं से आपका कोई रिश्ता आ सकता है। किसी ने बहुत ज़्यादा आपको दूर दूर से देखा, लाइक कर लिया और इस तरह आपका रिश्ता आ सकता है। बॉटम ऑफ द डेक पर है हमारे पास टावर, और इस टावर का मतलब है कि ये अनएक्सपेक्टेड आपको कोई परस्यू करने वाला है। आपको बिल्कुल भी इस वक्त आइडिया नहीं है कि ये क्या आपकी लाइफ में होने वाला है। सो, मुझे लग रहा है कि बड़े अनएक्सपेक्टेड अंदाज में आप लोगों की शादी होने वाली है ग्रुप वन। तो यहाँ पर स्टार साइंस देख लेते हैं कि जिनसे होने वाली है, जो आपको परस्यू करने वाले हैं, क्या हो सकता है। एक तो यहाँ पे टॉरस बहुत स्ट्रॉन्ग है, सन मून राइजिंग और वीनस नोटिस कर लीजिएगा अगर आपके इर्द गिर्द कोई ऐसे इंसान हैं। अब जो मैं ट्रेट्स आपको बताने लगी हूँ, स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियो दो कार्ड्स हैं हमारे पास, एरीज बहुत स्ट्रॉन्ग है, कैप्रिकॉर्न कर लें, सैजिटेरियस, ये स्टार साइंस हैं यहाँ पर। तो सन मून राइजिंग और वीनस उनके चार्ट में हो सकता है कहीं पर, जिनसे आपकी शादी होने वाली, जो इंसान आपको परस्यू करने वाले हैं, बहुत टाइम से इन्होंने अपनी फीलिंग्स छुपाई हुई थी। अगर तो आप इस वक्त किसी रिलेशनशिप में हैं तो यूँ समझ लीजिए कि उन्हीं से आपकी शादी होने वाली है, वही आपको परस्यू करने वाले हैं। बहुत टाइम से ये इंसान प्लानिंग कर रहे थे खामोशी से आपके लिए, कैसे आपको प्रपोज़ करना है, कैसे शादी करनी है, कैसे आगे बढ़ना है। बहुत टाइम से ये इंसान प्लानिंग कर रहे थे। आपको बिल्कुल नहीं आइडिया था कि ये शादी के बारे में सोच भी रहे हैं या नहीं, बट ये इंसान सोच रहे थे, बहुत ज़्यादा प्लानिंग कर रहे थे और अब उन्होंने फाइनलाइज कर लिया है कि उन्होंने आपसे कमिटमेंट करनी है, शादी। यहाँ पे मुझे शादी सुनाई दे रहा है, ये दो कार्ड शादी के हैं, बल्कि ये तीसरा भी आप कह लें कमिटमेंट का, शादी का कार्ड है।
तो बहुत स्ट्रॉन्ग वाइब्स हैं ग्रुप वन आप लोगों की तो शादी होने वाली है और बहुत अनएक्सपेक्टेड, आपको बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि आपको ये प्रपोज़ल आ रहा है। ये इंसान बहुत लविंग है, बहुत क्रिएटिव हैं, हो सकता है कि किसी ऐसी फील्ड में है जहाँ पर इनको बोलना पड़ता है, मार्केटिंग में, एचआर मैनेजर, इनके कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे हैं। कुछ लोग किसी क्रिएटिव फील्ड में भी हो सकते हैं, हो सकता है कि सोशल मीडिया पर भी ये कोई काम करते हैं और कहीं पर जनरल मैनेजर हैं या एचआर मैनेजर हैं या इस टाइप का कोई काम करते हैं। आ, किसी कॉल सेंटर में, किसी आप यूँ कह लें कि ऑनलाइन हो सकता है कि कोई काम करते हो जहाँ पर मार्केटिंग या ट्रकिंग कुछ इस टाइप का कुछ भी हो सकता है। आ, इस तरह का कोई काम हो सकता है कि ये इंसान करते हैं ऑनलाइन, ऑनलाइन काम। बट कुछ लोगों का जैसे मैंने आपको बताया कि फ़िज़िकली जाकर भी शायद करते हैं, एचआर मैनेजर हो सकते हैं या जनरल मैनेजर हो सकते हैं। कम्युनिकेशन स्किल्स बेसिकली बहुत अच्छे हैं, बहुत क्रिएटिव इंसान हैं ये, जो भी इंसान हैं बहुत ज़्यादा पैशनेट होते हैं, बड़ी एनर्जी है इनके अंदर, गो गेटर हैं, यानी कोई चीज़ इनको पसंद आ गई है, कोई काम इन्होंने सोच लिया है तो ये हर हाल में कर के दम लेने वाले लोगों में से हैं। बहुत इंटेंसली चीज़ों को फील करते हैं, सोचते हैं, डीप थिंकर भी हैं, बहुत सेंसिटिव भी हैं, छोटी-छोटी बातों को दिल पे भी ले लेते हैं। मतलब ये सारी ट्रेट्स इनकी मुझे लग रही हैं जो आपकी ज़िंदगी में आने वाले हैं। पास्ट से कोई नहीं आ रहा है। I don't feel कि ये कोई एक्स हैं, I feel कि या तो ये वो इंसान है जिनके साथ आप ऑलरेडी डील कर रहे हैं, आप इनको जानते हैं, या फिर ये बिल्कुल कोई ब्रांड न्यू इंसान आपकी लाइफ में आ रहे हैं और ये सिर्फ आ नहीं रहे बल्कि प्रपोज़ल आ रहा है और शादी हो रही है आपकी। तो अब आप देख लीजिए ये सारी ट्रेट्स आपके पर्सन में हैं या नहीं जिनके साथ आप हैं। तो आप में से कुछ लोग हो सकता है कि अपनी लाइफ पे फोकस कर रहे हैं, आप लोग सिंगल हैं और अभी तक कोई प्रपोज़ल नहीं आया है, तो अनएक्सपेक्टेडली ये प्रपोज़ल आपके लिए आने वाला है। ये इंसान आते ही आपकी लाइफ में आपको शादी की ऑफ़र करेंगे बहुत जल्दी। यहाँ पर कोई बहुत लंबा लॉन्ग आप कह लें कि लव अफेयर नहीं चलेगा, बहुत जल्दी आपकी शादी हो जाएगी। तो मुझे ये नज़र आ रहा है। और अगर आप कुछ टाइम से वेट कर रहे थे शादी का अपने ही पार्टनर के साथ, तो उनके साथ आपकी होने वाली है शादी। अब एक और चीज़ यहाँ पर, ये जो आपके पर्सन हैं जो आपको परस्यू करने वाले हैं, जो आ रहे हैं आपकी लाइफ में, एक इनकी ये भी चीज़ है कि ये बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं होंगे, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया सेंसिटिव होंगे, डीप थिंकर होंगे, क्रिएटिव होंगे, एनर्जेटिक होंगे, कैरिज्मेटिक होंगे, बहुत खूबसूरत। 5'11 इनकी हाइट, फीमेल होंगी तो 5'7, 5'8 इनकी हाइट हो सकती है। और बाल इनके डार्क ब्राउन हो सकते हैं, ब्राउन बाल या डाई करते हो, अगर मेल भी हैं तो डार्क ब्राउन बाल हो सकते हैं इनके, और कुछ के बहुत ग्रे हेयर हो सकते हैं, लेकिन बहुत आप कह लें कि ग्रेसफुल लगेंगे उनके ऊपर। आजकल तो ये स्टाइल भी चल रहा है कि लोग खुद अपने ग्रे करवाते हैं, ब्लैक एंड ग्रे मिक्स करके, बियर्ड भी ब्लैक एंड ग्रे, तो वो बहुत ही एक ज़बरदस्त सी लुक बन जाती है। तो हो सकता है इस टाइप की लुक हो।
तो जैसा मैंने आपको बताया, ये हाइट उनकी हो सकती है और इसके अलावा कि ये इंसान सीक्रेटिव होंगे, अपनी डीप फीलिंग्स शेयर नहीं करते होंगे, बहुत आसानी से उनको आप पढ़ नहीं पाएंगे, इस तरह के इंसान होंगे। कुछ लोग होते हैं ना बहुत ज़्यादा प्रिडिक्टेबल होते हैं, हम देखकर बता सकते हैं कि ये इंसान ऐसा होगा और वो वैसे ही होते हैं। तो ये इंसान बहुत अनप्रिडिक्टेबल टाइप इंसान होंगे। अब देखें ना, सबसे ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल चीज़ ये ये करेंगे कि वो अचानक से शादी का कहेंगे आपसे और आप एकदम से हैरान हो जाएंगे कि वाओ, कि ये एकदम से इन्होंने शादी की बात कर दी है। तो ये सारी चीज़ें होंगी आपके साथ। जो इंसान आपके पास आ रहे हैं ये बड़े कॉन्फिडेंट इंसान हैं। जैसा मैंने आपको बोला, इनकी सबसे अच्छी आदत ये होगी कि जब इन्होंने ठान लिया ना कि मुझे अगर इस इंसान के साथ चलना है तो फिर उन्होंने चलना ही चलना है और फिर वो वो चीज़ करते हैं। उनको कोई फियर नहीं है, बड़ा बिंदास किस्म की पर्सनालिटी है कि मतलब अगर कुछ करना है तो फिर करना है, राइट। तो इस तरह के इंसान बड़े कॉन्फिडेंट, बड़े कॉन्फिडेंस के साथ वो आपको परस्यू करेंगे और आपको बताएंगे कि कितना आप उनको पसंद आए हैं और आपके साथ वो आगे चलना चाहते हैं, बढ़ना चाहते हैं, इस कनेक्शन को वो एक रिश्ते में बदलना चाहते हैं, इस तरह से आपको कहेंगे। तो ये कोई एक्स नहीं है। I really feel कि ये या तो वही इंसान है जिनके साथ आप डील कर रहे हैं, और यूँ कह लीजिए कि ये इंसान कोई नए इंसान भी हो सकते हैं। सो मैंने हाइट आपको बता दी है, एज क्या हो सकती है उनकी, थर्टीज़ में होंगे वो अपने, thirty one, thirty two, thirty five तक उनकी एज हो सकती है। फीमेल भी होंगी तो थर्टी, ट्वेंटी नाइन, थर्टी वन इतने की एज लग रही है। सो देखते ये हैं कि किस मंथ में आपका आमना सामना होने वाला है। जून, जून एक बहुत इंपॉर्टेंट मंथ इनके साथ आपका हो सकता है। हो सकता है ये जो शादी आपकी होनी है ना, ये जून में हो सकती है। और ये देखिए, ये अलेवन अलेवन कार्ड है। It means कि ये new gate, new possibility, new opportunity होगी आपके लिए, एक नया पाथ ओपन अप हो रहा है, ज़िंदगी की बिल्कुल एक नई शुरुआत हो रही है। तो आपको अलेवन अलेवन बहुत ज़्यादा नज़र आएगा जब आपकी शादी होने वाली होगी। तो जून आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है इस कनेक्शन को लेकर। ये जो भी इंसान है, अगर आप इनके साथ ऑलरेडी डील कर रहे हैं तो जून में हो सकता है कि आपकी शादी हो जाए ऑलरेडी, अगर आप लोग डील कर रहे हैं। वेट अ सेकेंड, दो कार्ड्स नीचे गिर गए और हम ये दोनों रख लेंगे बिकॉज़ ये एक आपके लिए इंपॉर्टेंट मैसेज आ गया है। सो, एक पर लिखा है fan, romance, celebration, party. Oh my god, so celebration भी आ रही है, पार्टी भी, रोमांस भी। तो मुझे लग रहा है आप में से कुछ लोगों की तो होने वाली है love marriage. And next is moon, changes in your life. Oh my god, ये चीज़ आपसे हिडन है। मैं शुरू से आपसे ये कह रही हूँ कि आप बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं कि आपकी शादी ऐसे आनन फानन अचानक से हो जाएगी। आपको बिल्कुल नहीं आइडिया है इस चीज़ का भी। आप अगर सिंगल हैं या आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, बट आई डेफिनेटली फील कि जून तक आपकी शादी हो जाएगी कुछ लोगों की, तो बहुत स्ट्रॉन्ग वाइब आ रही है। चेंजेस इन योर लाइफ, जैसे अभी मैं आपको बता रही थी कि एक नया गेटवे आपके लिए ओपन हो रहा है। और फिर अगर आप पब्लिक आई में कोई काम आप ऐसा करते हैं, लिटरली आपके फ़ैन भी हो सकते हैं, आपके एडमायरर हो सकते हैं जो आपको प्रपोज़ कर दें, राइट, मैरिज के लिए। बाकी रोमांस, इससे हमें पता चल रहा है कि कुछ लोगों की तो ये लव मैरिज होने वाली है। लव हो जाएगा फिर मैरिज हो जाएगी, मे बी लव हो चुका है ऑलरेडी और बस शादी होने वाली है। सेलिब्रेशन पार्टी, ज़बरदस्त खुशियों का वक्त आपकी लाइफ में आने लगा है। दो और कार्ड्स इनमें से हम लेंगे। खुशियों का वक्त आ रहा है आपकी लाइफ में, बहुत ज़्यादा सेलिब्रेशन का टाइम आने लगा है। ओके, सो लेट्स सी, इसमें हमारे पास है लॉबस्टर, इसमें लिखा है फाइनेंशियल पिंच। सो यस, अगर आपकी अचानक से ये शादी वगैरह हो रही है तो ज़ाहिर है कि फाइनेंशियली थोड़ा सा एक होगा, मतलब काफ़ी ज़्यादा ख़र्चा हो जाएगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत लेविश किस्म की शादी होगी आपकी, यादगार होगा बहुत ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा पैसा लगाएंगे शादी में, या आपके पार्टनर या आप, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। And then victory in some endeavour, और आपके कोई काम के हवाले से आपको सक्सेस मिल सकती है बहुत ज़्यादा, आपके पार्टनर को मिल सकती है जिनसे आपकी शादी होनी है। ये जो इंसान आपकी ज़िंदगी में आ रही है वैसे भी आई फील कि बहुत सक्सेसफुल इंसान होंगे अपनी लाइफ में। सक्सेसफुल की डेफिनेशन क्या है ये भी सबकी नज़र में डिफरेंट होती है। कुछ लोग समझते हैं बहुत पैसा आ जाना ज़िंदगी में ये सक्सेस की निशानी है। मेंटल पीस भी सक्सेस की निशानी होता है। आप एक हेल्दी लाइफ गुजार रहे हैं, मेंटेन किया हुआ है आपने एक हेल्दी लाइफस्टाइल जिसमें आपके लिए जो इम्पॉर्टेंट बेसिक नीड्स हैं वो पूरी हो रही हैं, फिर उसके ऊपर भी आप कुछ होटलिंग वगैरह भी कर लेते हैं, कुछ और चीज़ें। तो ये एक आई रियली फील कि एक सक्सेसफुल लाइफ इस तरह की होती है कि आप अपनी सारी नीड्स आराम से पूरी कर रहे हैं। तो आई रियली फील कि ये एक सक्सेसफुल इंसान होंगे जिनके साथ आपकी शादी होने वाली है, जो इंसान आ रहे हैं आपकी लाइफ में। तो विक्ट्री इन सम एंडेवर, आपको भी कोई विक्ट्री मिल सकती है, कोई सक्सेस मिल सकती है। Let's find out more. Okay, एक कार्ड ये हमारा क्यों यहाँ पर चला गया? ओके, सो इसके ऊपर लिखा हुआ है solve any problem, your mind is your most significant advantage. Maybe ये कोई इंसान इस तरह के हैं कि मतलब इनके पास बहुत ज़्यादा सोल्यूशंस होते हैं हर चीज़ के, मतलब किसी भी किस्म का फस उनको पसंद नहीं है, लड़ाई झगड़े पसंद नहीं होंगे, बस कहते होंगे कि प्रॉब्लम के सोल्यूशन पर बात करनी है, चीज़ों को सॉल्व करना है, प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करना है, प्रॉब्लम्स पसंद नहीं है कि ये उनकी आदत हो सकती है कि जहाँ कहीं भी प्रॉब्लम होती है वहाँ से वो थोड़ा सा भागते हैं या फिर उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। बहुत उनका माइंड ज़बरदस्त होगा। ए, एक और चीज़, प्रॉब्लम से मुझे ना मैथ प्रॉब्लम मेरे जहन में आ गया। हो सकता है कि उनका हिसाब किताब बहुत अच्छा हो, बहुत इंटेलिजेंट, बड़े स्मार्ट हो ये इंसान, ये जो आ रहे हैं आपकी लाइफ में।
लेट्स सी, जिनसे आपकी शादी होने वाली है। तो ये तो फ्यूचर स्पाउस की रीडिंग हो गई है ग्रुप वन आप लोगों के लिए। बोनस हो गया है पैशन, सो बहुत पैशन होगा ऑब्वियसली। हमारे पास किंग ऑफ वॉन्ड्स है, पैशन का किंग। तो आई रियली फील कि ये बड़ा पैशनेट आपका कनेक्शन होने वाला है, शादी हो या ना हो, बट ये जो कनेक्शन आपका बन रहा है या ऑलरेडी जिनके साथ आप हैं, यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा पैशन है, मतलब मैग्नेटिक एक अट्रैक्शन है और सब कुछ। Calling in your soulmate, this is your soulmate. कुछ लोगों के लिए ट्विन फ्लेम, अगर आप रेजोनेट करते हैं इस लेबल से, बट रिगार्डलेस ऑफ लेबल्स ये बहुत एक डीप कनेक्शन आपका होने वाला है। कुछ लोग आप में से शायद आप दुआ कर रहे हैं, अफर्म कर रहे हैं, विजुअलाइज कर रहे हैं, तो आपकी ये सारी चीज़ें हो रही हैं, काम कर रही हैं, वर्क कर रही हैं, मैनिफेस्ट होने वाले हैं ये इंसान, इनके साथ मैरिज, यूनियन जो भी आप कर रहे हैं इस वक्त मैनिफेस्ट वो हो रहा है। अगर आप नहीं कर रहे हैं तो आपसे कहा जा रहा है कि आप करें। Your prayers, affirmations and visualizations help bring you together. So maybe जैसा मैंने कहा शुरू से ये वाइब आ रही है, हेल्प ब्रिंग यू टुगेदर, यानी आप ऑलरेडी किसी के साथ हैं और अगर आप ये चीज़ें करेंगे, अफर्म करेंगे, विजुअलाइज करेंगे, पॉजिटिव रहेंगे, तो it will help bring you two together. So ये आपको एक मैसेज दिया जा रहा है कि अगर आप चाहते हैं कि चीज़ें फास्ट हों तो फिर आप ये चीज़ करें। तो ये जो इंसान आ रहे हैं फ्रेंड्स, आप ऑलरेडी इनके साथ हैं, किसी से प्यार आप करते हैं, वही आपको परस्यू करने वाले हैं, बल्कि शादी आपकी होने वाली है, कोई एक्स नहीं आ रहे हैं। और जो लोग सिंगल हैं उनके लिए जो मैंने ट्रेड्स आपको बताई हैं ये सारी उनमें होंगी जिनसे जो आ रहे हैं, जो आपको परस्यू करने वाले हैं। सो साथ अब हम लेटर्स और नंबर्स देखने लगे हैं। हो सकता है कि आप जिनके साथ अभी डील कर रहे हैं उनका पूरा नाम बन जाए इस इस रीडिंग में। सो शुरू करते हैं येस एंड नो से। सो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोगों ने मुझे मेरे सेकंड चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो ये वीडियो देखकर आपने मुझे वहाँ पर सब्सक्राइब कर लेना है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा सेकंड चैनल का, वहाँ पर ज़ोडिएक साइंस के हिसाब से रीडिंग्स आती हैं, हर मंडे को आती हैं, वहाँ पर भी मैं लाइव आया करूँगी। और उस चैनल पर अभी सिर्फ मंडे को एक रीडिंग आती है और मंथली रीडिंग आ जाती है वहाँ पर, लेकिन आने वाले वक्त में मैं वहाँ पर और ज़्यादा एक्टिव हो जाऊँगी और मैंने काफ़ी कुछ प्लान किया हुआ है उस चैनल के लिए भी, तो वहाँ पर भी काफ़ी सारा कंटेंट आया करेगा, वहाँ पर भी आप लोग मुझे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो, देखते हैं और हमारे पास ज़ू, मे बी आपको पसंद है ज़ू में जाना, मुझे भी बहुत पसंद है। I just love animals, birds सभी। P L V Q S S, okay, आपका आंसर आ गया है येस, इट्स अ येस। फिर है हमारे पास एफ एम एम एम, वाह, पी X eleven, wow, K L E Y B K, number six, Q Q and Y. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी, कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, आपको पसंद आया, मुझे बताइएगा आप कमेंट सेक्शन में। नए थे अगर आप मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाना है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर टू यानी कि जे टू आर सेलेक्ट किया था नाइट ऑफ वॉन्ड्स के साथ, ये आपकी रीडिंग होने वाली है और हम देखेंगे कि Kon Aa Raha Hai Apki Life Mein, आपकी लव लाइफ में क्या होने वाला है। अगर आप सिंगल हैं, अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, कोई एक्स आ रहे हैं आपकी लाइफ में आपको परस्यू करने वाले हैं, या कोई न्यू इंसान आने वाले हैं, या फिर वो जो ऑलरेडी आपकी लाइफ में हैं। सो Kon Aa Raha Hai Apki Life Mein, let's find out. Ex or next. Spirit हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा। ग्रुप टू की लाइफ में Kon Aa Raha Hai, who is coming, ex or next, Kon Aa Raha Hai Apki Life Mein? अगर आप सिंगल हैं, अगर आप रिलेशनशिप में हैं, अगर आप हार्ट ब्रोकन हैं, Kon Aa Raha Hai? Wow, we have ace of cups, तो लव आ रहा है। वर्ल्ड, कोई ऐसा इंसान जिनके साथ आपका लॉन्ग डिस्टेंस है, कोई सोशल मीडिया, कोई ऐप, किसी ऐप के थ्रू, मैरिज ऐप और डेटिंग ऐप के थ्रू हो सकता है आपको कोई मिलने वाला हो, बट बहुत ज़्यादा लव आ रहा है, romance, it's a new romance कुछ लोगों के लिए आई फील। अभी देखते हैं आगे और क्या आता है, क्योंकि अभी दो कार्ड से डिटर्मिन करना मुश्किल होगा। We have wheel of fortune, I do feel के गुड लक आ रही है बहुत ज़्यादा आपकी लाइफ में। रोमांस का न्यू डोर ओपन अप हो रहा है आपके लिए with this ace of cups. अब ये डोर किसी ओल्ड पर्सन के साथ ओपन अप हो रहा है या न्यू पर्सन के साथ, let's find out. Number nine आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। व्हील ऑफ फॉर्चून को क्लैरिफाई कीजिएगा स्पिरिट। इतने सारे कार्ड्स क्यों आ रहे हैं बार बार? Wheel of Fortune, we have two of Wands, we have a knight, sorry, King of Pentacles, Five of Wands को क्लैरिफाई कीजिएगा स्पिरिट। Kon Aa Raha Hai मेरे व्यूअर की लाइफ में, ex or next? Oh wow, we have page of cups. Bottom of the deck पर हमारे पास है मून एनर्जी। सो ये कोई एक्स नहीं है, एक्स का चैप्टर फाड़ दीजिए, एक्स नहीं है। ये कोई ऐसे इंसान है जिनसे आप ऑलरेडी डील कर रहे हैं, जिनसे या तो आपकी नाराज़गी चल रही है, जिनसे आपकी ज़्यादा बात अभी आजकल नहीं हो रही है। हो सकता है कि Um, ये इंसान बहुत ज़्यादा आजकल फोकस्ड हैं अपने वर्क के ऊपर, कुछ नया उन्होंने शुरू किया है और इनका आपके साथ लॉन्ग डिस्टेंस है और आप उनका वेट कर रहे हैं। आपकी नाराज़गी चल रही है, इंसान आपसे अपोलोजाइज़ कर लेंगे और यही इंसान आपकी तरफ आ रहे हैं जिनसे आप ऑलरेडी डील कर रहे हैं। You just love this person I feel. तो ये कोई वही इंसान है जिनसे आप ऑलरेडी डील कर रहे हैं। अब कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी ऐप के थ्रू आप लोगों की बातचीत अभी शुरू हुई है और आप दोनों डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ में या कंट्रीज़ में रहते हैं या डिफरेंट टाउन्स में रहते हैं, बट आप लोगों के दरमियान लॉन्ग डिस्टेंस है कुछ लोगों के दरमियान और आप सिंगल थे, अभी रिसेंटली आपका ये कनेक्शन बना है और यहाँ पर फीलिंग्स डेवलप होना शुरू हो गई हैं और आप के लिए उनकी क्या फीलिंग्स हैं वो अभी तक कन्फेस नहीं की हैं उन्होंने, आपने भी नहीं किए हैं, बट दोनों को पता है कि एक दूसरे के लिए you know feelings develop होना शुरू हो गई हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे ये वाइब आ रही है। यहाँ पर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है, पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है। अगर एनर्जी आपसे मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। ये कुछ एक्स्ट्रा आप कह लें कि किसी के लिए कंफर्मेशन हो सकती है, ये वाले स्टार साइंस उनके हो सकता है इनमें से कोई सन, मून, राइजिंग और वीनस जो आपकी तरफ आ रहे हैं। और ये इंसान कैसे हैं, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हैं ये इंसान, ये जो आपकी तरफ आ रहे हैं। बहुत अच्छा सेंस ऑफ ह्यूमर है I feel, बहुत ज़्यादा सीक्रेटिव भी हैं, बहुत ईजीली ओपन नहीं होते हैं, मतलब बहुत ईजीली अपने दिल की बात नहीं बताते हैं। प्रैक्टिकल चीज़ों के बारे में ये इंसान ज़्यादा सोचते हैं। हो सकता है इनका ख़ुद का कोई बिज़नेस है, कोई काम ऐसा करते हैं जहाँ पर ये लीड करते हैं और एथलेटिक सी बॉडी है इनकी। अगर मेल हैं, फीमेल हैं तो भी स्मार्ट हैं, बहुत ज़्यादा स्किनी नहीं है, स्मार्ट हैं, बहुत अच्छी सी है मतलब उनकी फ़िज़ीक। इसके अलावा अगर फ़ीमेल भी हैं तो थोड़े से शॉर्ट हेयर हैं उनके, शॉर्ट हेयर, बहुत ज़्यादा लॉन्ग हेयर नहीं है अगर फ़ीमेल है। मेल है तो जैसे होते हैं मेल्स के बाल, राइट, ब्लैक हैं या फिर ब्राउन है, ब्राउन बाल। फीमेल हैं तो रेड हेयर हो सकते हैं, ब्लैक हो सकते हैं, डार्क ब्राउन हो सकते हैं। डाई किए हो ना, रेड थोड़े से बरगंडी टाइप कलर हो सकता है उनका। इसके अलावा नाइट आउल हो सकते हैं, हो सकता है रात को देर तक जागने की आदत हो। ये जो इंसान आ रहे हैं आपकी तरफ, ये कुछ हिंट्स मैं आपको दे रही हूँ, हो सकता है कि आप ऑलरेडी डील करें तो आपको पता चल जाएगा। तो एक्स नहीं है ये, जो भी हैं ये एक्स नहीं है आपके। और कुछ लोगों के लिए जैसा मैंने आपको बताया है, थोड़ी थोड़ी ग्रुप वन से भी मैच हो रही है रीडिंग। हो सकता है आप ग्रुप वन और टू में कंफ्यूज थे, आप चाहें तो ग्रुप वन भी देख लीजिएगा, हो सकता है कि वो भी आपके लिए हेल्पफुल हो, क्योंकि थोड़ी थोड़ी ये रीडिंग ग्रुप वन से भी मिल रही है थोड़ी सी। तो इनके साथ आपका लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है, इनके साथ आपके कुछ डिफरेंसेस हो सकते हैं, आपका सोचने समझने का तरीका, आप बहुत इमोशनल हैं, वो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हैं, आप लोगों में ये डिफरेंसेस, बट स्टिल बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करेंगे आप एक दूसरे को। इन डिफरेंसेस के होने से और ज़्यादा अट्रैक्शन होगी आप लोगों के दरमियान।
या ऑलरेडी है। तो ये जो इंसान आपकी तरफ आ रहे हैं, एक अच्छी लाइफ गुजार रहे हैं, वेल्दी लग रहे हैं, बड़ा अच्छा इनका बैकग्राउंड लग रहा है और बहुत मेहनती, बहुत हार्ड वर्किंग इंसान है ये जो भी आपकी लाइफ में आ रहे हैं। एंड आई ऑल्सो फील के लॉयल्टी के हवाले से ये इंसान बहुत अच्छे होंगे। एक तो इजीली किसी पे दिल नहीं हारते हैं ये इंसान, बहुत मजबूत इंसान है। जब किसी को दिल दे दिया तो फिर उसके साथ फॉरएवर चलने की इनकी कोशिश होती है, ख्वाहिश होती है। स्पेशली अगर वो कोई अर्थ साइन है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, अगर कोई अर्थ साइन है तो स्पेशली उनके अंदर ये ट्रेट होगी। और बिल्कुल भी फ्लर्ट करना, इधर उधर डिफरेंट ऑप्शंस को एंटरटेन करना, उनके पास वक्त ही नहीं है कि वो ज़्यादा ज़्यादा लोगों से बातें करें और अपना टाइम वेस्ट करें। सो आई फील कि ये इंसान बहुत मुश्किल से किसी से अटैच होते हैं, बहुत कैलकुलेट करते हैं, देखते हैं अच्छी तरह, परखते हैं इंसान को, और फिर जब एक दफ़ा अटैच हो गए तो फिर बहुत मुश्किल से ख़त्म होती है चीज़। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये कोई ऐसे इंसान होंगे कि जिनकी ज़िंदगी में कोई एक ही लॉन्ग टर्म कनेक्शन बना होगा और अब दूसरा आपके साथ बनने जा रहा है। तो ये जो भी इंसान है, मैं ये नहीं कहूँगी कि इनके साथ आपकी शादी होगी या आपकी डेस्टिनी में है। हाँ, ये आपके साथ लॉन्ग टर्म ज़रूर चलेंगे, इनके साथ आपका कनेक्शन लंबा चलेगा। एटलीस्ट यहाँ पर पोटेंशियल है कि ये कनेक्शन लंबा चल सकता है। थोड़ी सी इनकी पर्सनैलिटी आपको बोरिंग लग सकती है क्योंकि ये इंसान बहुत प्रैक्टिकल, बहुत सादा से सिंपल इस तरह के हैं। मतलब होता है ना कुछ लोगों को बातें करना, कुछ के कम्युनिकेशन स्किल्स बड़े अच्छे होते हैं, मतलब बहुत फ़न और इस तरह की पर्सनैलिटी होती है। ये इंसान थोड़े से डिफरेंट हैं, काफ़ी सिंपल, सादा सा रहना, सिंप्लिसिटी पसंद होगी इन्हें और बहुत ज़्यादा शोर करने की आदत नहीं होगी, बहुत पीसफुल एनवायरनमेंट्स इनको पसंद होंगे, खामोश ज़्यादा रहते होंगे। उनकी कोशिश ये होगी जब भी आपके साथ होंगे कि आप ज़्यादा बोलते हों, वो बहुत ज़्यादा खामोश सी तबीयत है उनकी। तो ये वाली पर्सनैलिटी की उनकी मुझे ट्रेट्स लग रही हैं, ये जो इंसान आपको परस्यू करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा बोलने की इनको आदत नहीं होगी। और जैसा मैंने आपको बताया ना, इनकी ख़ास बात यही है कि ये बहुत ज़्यादा लॉयल इंसान होंगे, बहुत ज़्यादा केयरिंग, मतलब उनका यही नज़रिया होगा ज़िंदगी में कि बस जो एक इंसान है उसी को रखना है, सारी उम्र उसके साथ चलना है। कोशिश यही होगी कि सारी उम्र उसके साथ चला जाए। सो देखते हैं कि किस मंथ में ये इंसान आपसे मिलेंगे या मुलाकात होगी, या हो सकता है ऑलरेडी मुलाकात हो गई हो आपकी इनसे, क्योंकि कुछ लोगों के लिए तो ये मैसेज आ रहा है ना कि ऑलरेडी आप किसी से रिलेशनशिप में हैं तो ये वो इंसान है। बट अगर आप सिंगल हैं तो इस तरह का कोई इंसान आपको परस्यू करने वाला है। सो लेट्स फाइंड आउट कि इनके साथ आपका कौन सा मंथ सिग्निफिकेंट हो सकता है।
तो इसके ऊपर आया है जनवरी। वाओ, अब जो जनवरी आ रहा है, स्पेशली मैंने बात की थी ना अर्थ साइंस के, हो सकता है कि जनवरी कैप्रिकॉर्न हो जिनसे आपका आ, पाला पड़ने वाला है। So let's find out more. ये तो बहुत सारे आ गए हैं। <clears throat> So these are too much. Okay, ये दो कार्ड्स आ रहे हैं, दो हैं नहीं तो तीन हैं, एक हमें और चाहिए और मैं ये इंटुएटिवली निकाल लूँगी। <clears throat> कुछ extra information. By the way, आप लोगों ने नोटिस किया होगा आज मेरा गला बहुत बेहतर है, तो शुक्र है। कुछ चीज़ें आप लोगों ने भी बताई थी वो मैं कर रही हूँ। Thank you so much by the way. तो आप लोगों ने नोटिस किया होगा आज गला बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं कर रहा है, थैंक्स गॉड। सो हमारे पास आ गया है horse, short journey. So I really feel कि इनके साथ शॉर्ट जर्नी का मतलब ये है कि हो सकता है कि ये इंसान आपको प्रपोज़ कर दें बहुत जल्दी। अभी मैं ये कह रही थी आपसे कि मैं शादी का नहीं कह रही हूँ, but with this short journey I really feel कि हो सकता है कि ये इंसान जल्द ही आपसे शादी की बात कर दें, बिकॉज़ ये इंसान बहुत प्रैक्टिकल होंगे और ये सोचेंगे कि अगर मुझे ये इंसान पसंद है, अगर इसके साथ मेरा माइंड मैच हो चुका है और चलना है मुझे इसके साथ, तो जो कल करना है वो आज ही क्यों ना कर लें। तो हो सकता है कि ये इंसान फिर आपसे शादी का कह दें। सो ये टोटली आपके ऊपर होगा कि आपने करनी है या नहीं करनी है, बट हो सकता है कि जब ये इंसान आपके साथ कमिट कर लेंगे एक दफ़ा तो बहुत जल्दी शादी का कह देंगे आपको। Take care और there will be a loss of material wealth, shark. तो आप थोड़ा सा ख्याल रखें, आ, कोई पैसों का लॉस हो सकता है, पैसों की लेन देन ज़रा ध्यान से कीजिएगा। एक एक्स्ट्रा मैसेज आ गया है, forest, muddled, unclear thinking. So maybe आप बहुत कंफ्यूज होंगे, डिफरेंट चीज़ों के दरमियान में भटक रहे होंगे, फाइनेंशियल इश्यूज भी चल रहे होंगे जब ये इंसान आपकी ज़िंदगी में आएंगे। एक बहुत स्पेसिफिक मैसेज आ रहा है, मे बी कुछ लोगों के सुसाइडल थॉट्स आ रहे होंगे। मतलब आपको हर तरफ से आप कह रहे होंगे आस उम्मीद ख़त्म हो चुकी है, मुझे कोई पार्टनर नहीं मिलने वाला, और तब ये इंसान आपकी लाइफ में एंटर हो जाएंगे। ये मैसेज सिंगल्स के लिए हो सकता है, जो लोग सिंगल हैं इस वक्त, और कुछ लोग हो सकता है किसी ब्रोकन से रिलेशनशिप में हैं और चाह रहे हैं कि कोई न्यू लव आ जाए और उस रिलेशनशिप को वो छोड़ देना चाहते हैं, तो कुछ लोगों के लिए ये मैसेज भी आ रहा है। And then we have goldfish, increase in material wealth और spiritual growth. Wow, increase in material wealth, loss material will be a loss of material wealth. दो बड़े कॉन्ट्रडिक्टरी से मैसेजेस आ गए हैं। तो याद रखिए कि जो भी आपका लॉस हुआ है मटेरियल हवाले से, आपके पैसों का जो भी लॉस हुआ है, वो सारे की रिकवरी हो जाएगी with this goldfish energy.
हो सकता है आपको गोल्ड फिश रखने का शौक़ है घर में, या फ़िश आपको रख लेनी चाहिए घर में, कहते हैं रखनी चाहिए, इससे गुड लक आती है कहते हैं। So increase in material wealth और स्पिरिचुअली ग्रो करेंगे आप लोग बहुत ज़्यादा। तो वो आपकी ज़िंदगी का आप कह लें कि एक ब्रेकिंग पॉइंट या ऐसा एक पॉइंट होगा कि जहाँ पर आप कुछ सीखेंगे, मतलब कुछ चेंज होगा आपकी लाइफ में, बहुत बड़े उसमें, मतलब कुछ अच्छा होगा, कुछ सीखेंगे आप। तो सीखने का प्रोसेस आसान नहीं होता है, डिफ़िकल्ट होता है, बट कुछ सीखेंगे आप। So we have this control issues, let it go, number 33। So अगर आपके पास से कोई चीज़ अभी भी आपको हॉन्ट कर रही है आपके जहन में, उसको लेट गो कर दीजिए। पास्ट से अब कुछ नहीं आने वाला है। अगर आप ये सोच रहे हैं पास्ट पर्सन कोई वापस आ जाएगा, नो, कोई चांस नहीं है। एक्स नहीं आ रहा है यहाँ पर, न्यू इंसान आ रहा है या कोई वो जिससे आप अभी डील कर रहे हैं। कोई फ्रेंडशिप प्यार में बदल सकती है, कुछ लोगों के लिए ये भी मैसेज आ रहा है। सो ये कोई एक्स नहीं है। Let go of your past and let go of control issues. With this control issues I just feel कि ये जो इंसान आपकी लाइफ में आ रहे हैं, इनको हर चीज़ अंडर कंट्रोल पसंद होगी। I also feel not in a bad sense, in a sense ये इंसान पॉजेसिव भी होंगे आपके लिए, अपने लव्ड वंस के लिए बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव होंगे, आपके लिए बहुत ज़्यादा protective. Oh my god, engagement. तो हो सकता है कि ये इंसान आपसे इंगेजमेंट करना चाह रहे हैं, इंगेज होना चाह रहे हैं, लिटरली आपकी इंगेजमेंट होने वाली है। तो ये बड़ा अच्छा मैसेज आ गया है, क्योंकि ये जो शॉर्ट जर्नी जब मैंने देखा था ना, उस वक्त भी मुझे ये मैसेज मिला था किसी के साथ। ओ let go of control issues, extra messages आ गए हैं, मुझे रखने पड़ेंगे ये। So we have separation, let go of control issues, and then we have flirt. So बहुत ही लविंग स्वीट एनर्जी है ये। अगर तो नाराज़गी चल रही है आपकी आपके पार्टनर के साथ, तो सुलह हो जाएगी, वो आपको मना लेंगे। मैंने पहले भी ये बात कही थी जब पेज ऑफ कप्स देखा था कि आपको ये मना लेंगे अगर सेपरेशन चल रही है आपके पार्टनर के साथ और आपकी इंगेजमेंट होने वाली है, वो आपको परस्यू करने वाले हैं इस सेंस में। बाकी मुझे ऐसा लग रहा है कि किसी के साथ आपकी सेपरेशन हो गई, कोई आपका कनेक्शन था जो ख़त्म हुआ और अब ये कोई न्यू लव आपकी ज़िंदगी में एंटर हो रहा है और इनको आप चांस दें और ये इंसान बहुत जल्दी आपको कोई सॉलिड ऑफ़र देंगे। और जो आपकी सेपरेशन हो चुकी है, जो आपके एक्स हैं, उनको आप भुला दीजिए। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपने एक्स को भुला नहीं पा रहे हैं, आप अभी भी वेट कर रहे हैं कि आपके एक्स आ जाएं। नो, उनको भूल जाइए, एक्स को भूल जाइए। पास्ट से कोई नहीं आ रहा है, कोई न्यू लव आ रहा है या कोई एग्जिस्टिंग इंसान जिसके साथ आप ऑलरेडी डील कर रहे हैं, उनके साथ आपका रिलेशन बन जाएगा। सो ये आप लोगों के लिए मुझे नज़र आ रहा है। अब हम आपके येस एंड नो पे आने लगे हैं and letters and numbers.
सो, um, इसमें हो सकता है कि उनका नाम, उनके घर का नंबर, गाड़ी का नंबर, कुछ भी उनसे रिलेटेड आ सकता है। सो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे सेकंड चैनल पर मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। ये वीडियो देखने के बाद आपने वो देखना है मेरा चैनल। वहाँ पर हर मंडे को रीडिंग आती है। वहाँ पर मैं भी बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं हूँ, बट वहाँ पर ज़ोडिएक साइंस के हिसाब से, आपके एलिमेंट्स के हिसाब से रीडिंग आती है, तो वहाँ पर आपने ज़रूर मुझे सब्सक्राइब करना है। जैसे आप लोगों ने यहाँ प्यार दिया वहाँ भी देना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा सेकेंड चैनल का। So let's start with yes and no question. B eighty eight. So वहाँ पर मैं एक्टिव हो जाऊँगी टाइम के साथ। अभी वहाँ पर वीकली रीडिंग्स आ रही हैं, बट, uh, वहाँ पर भी ज़्यादा, उप्स, वहाँ पर भी ज़्यादा कंटेंट आना शुरू हो जाएगा विद टाइम। आप लोग वहाँ पर मुझे प्यार दें, जैसे जैसे आप लोग वहाँ पर ज़्यादा तादाद में आ जाएंगे फिर मैं वहाँ पर एक्टिव हो जाऊँगी। 44, सो आस्क ए फ्रेंड आपका आंसर आया है, अपने किसी फ्रेंड से पूछें। सो, मैं भी आपकी फ्रेंड हूँ और मैंने आपको ये सब बताया है इस रीडिंग में। 55 एन जे यू डी, जज बन सकता है अगर जी आ जाए यहाँ, यहाँ पर हम जी रख देते हैं एंड then ई अगर यहाँ रख देंगे तो जज बन जाएगा, राइट। डी तो हो सकता है कि वो लॉयर हों या जज भी हो सकते हैं, जो आपको परस्यू करने वाले डॉक्टर हो सकते हैं, डेंटिस्ट हो सकते हैं, आर्मी में हो सकते हैं, पुलिस में हो सकते हैं, क्योंकि वो नाइट ऑफ पेंटिकल्स अब मेरे जहन में आ रहा है ना, तो मुझे, अ, लगा कि ये मैसेजेस भी इंपॉर्टेंट होंगे आप तक पहुंचाना। नर्स भी हो सकती हैं अगर तो फीमेल हैं, डेंटिस्ट भी हो सकती हैं ऑब्वियसली। एफ हो सकता है कोई गवर्नमेंट जॉब करते हों या करती हों, बहुत ही ज़्यादा well educated. A Z Z again, N P M J K C H T, you have this B Y J C M और फिर है P। सो ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए। ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए इसमें हेल्पफुल रहा, पसंद आया, आपने मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में। और अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाना है।
जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि एस टू जेड सेलेक्ट किया नाइट ऑफ कप्स के साथ, ये आप लोगों की रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपकी लाइफ में Kon Aa Raha Hai, ex or next. क्या कोई आपके पास्ट से आ रहा है, क्या वो इंसान आ रहे हैं जिनसे आप ऑलरेडी डील कर रहे हैं, या कोई नया इंसान? <clears throat> सो लेट्स फाइंड आउट आपकी लव लाइफ में क्या होने जा रहा है। Who is coming towards you? Spirit हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा, ग्रुप थ्री की लाइफ में Kon Aa Raha Hai। हमारे पास है knight of pentacles, king of swords, ten of wands. Who is this person? ये एक्स हैं या कोई न्यू है, कौन है ये इंसान? Star, we have the star energy. Knight of pentacles को क्लैरिफाई कीजिएगा spirit. Ten of cups, king of swords को क्लैरिफाई किया तो हमारे पास आया है the fool, five of swords, ten of wands को क्लैरिफाई कीजिएगा spirit. Queen of wands, the star को क्लैरिफाई कीजिएगा। आप में से कोई लिटरली स्टार हो सकता है। Nine of swords, bottom of the deck पर we have ace of swords. तो यहाँ पे लीब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस बहुत स्ट्रॉन्ग है, एरीज, सेजिटेरियस बहुत स्ट्रॉन्ग है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न भी आप ऐड कर लें, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है। अगर एनर्जी आपसे मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। बट ये जो स्टार साइंस मैंने बताए, किसी के लिए एक्स्ट्रा कंफर्मेशन हो सकती है कि आप ऑलरेडी किसी के साथ डील कर रहे हैं जिनका इसमें से कोई एक स्टार साइन हो सकता है, किसी के लिए एक्स्ट्रा कंफर्मेशन हो सकती है। सो, कौन है ये इंसान जो आपकी लाइफ में आ रहे हैं? This is someone you are already dealing with, आप ऑलरेडी इनसे डील कर रहे हैं, ये वही इंसान है। अब ये आपके एक्स भी मुझे लग रहे हैं कुछ लोगों के, ये कोई न्यू इंसान नहीं है। सो यस, ये आपके या तो एक्स हैं या ये कोई ऐसे इंसान हैं जिनसे आप प्यार करते हैं, वो भी आपसे प्यार करते हैं, आजकल नाराज़गी चल रही है।
ज़रूरी नहीं है कि नाराज़गी चल रही हो, ये भी हो सकता है कि कुछ इश्यूज़ हैं आप लोगों के दरमियान जिस पर आप लोग सेम पेज पर नहीं आ पा रहे हैं। आप लोगों की बातचीत चल रही है डेली बेसिस पर, हर चीज़ ठीक चल रही है, बट आपने कुछ चीज़ें रखी हुई हैं सोच कर, कुछ बाउंड्रीज़ हैं, कुछ टाइमलाइंस आपने दी हुई हैं कि इतने टाइम में ये हो जाए या ऐसे हो जाए, ये कनेक्शन से मेरी ये एक्सपेक्टेशंस हैं। So you are very clear about your intentions कि इस कनेक्शन में आपको क्या क्या चाहिए, क्या नहीं आप चाहते हैं, ये सारी चीज़ें आपने अपने पर्सन को कन्वे की हुई हैं। तो कहीं ना कहीं इधर उधर कभी आपको डिप्रेशन हो जाता है, आप परेशान हो जाते हैं कि आखिर हमारा फ्यूचर क्या होगा, क्या होप है हमारे लिए या नहीं। तो समटाइम्स आप बहुत ज़्यादा होपफुल भी होते हैं, फिर समटाइम्स आप बहुत ज़्यादा रेस्टलेस भी हो जाते हैं, बेचैन हो जाते हैं कि आखिर क्या होगा। सो ये वही कनेक्शन है जिसके लिए आप बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, कभी खुश भी हो रहे हैं। सो, ये वही इंसान है जिनसे आप ऑलरेडी डील कर रहे हैं या डील कर चुके हैं। आपके पास से कोई आ रहा है, आपके एक्स हो सकते हैं, बट उससे भी ज़्यादा मुझे ये वाइब आ रही है कि दिस इज़ समवन कि आप डेली बेसिस पर जिनसे डील कर रहे हैं, यू ऑलरेडी लव समवन, वो भी आपसे बहुत प्यार करते हैं, उनकी कुछ जिम्मेदारियां हैं जो उन्होंने निभानी हैं और फिर वो इस कनेक्शन पर पूरा फोकस अपना डालेंगे। तो ये इंसान आपके साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं। This person loves you, this person is serious about you, but they want to take things slow. तो ये जो नाइट ऑफ पेंटिकल्स से आप लोगों की रीडिंग शुरू हुई थी ना, इसका मतलब ये है कि ये इंसान थोड़ा स्लो चलना चाहते हैं, बहुत जल्दी एकदम से जंप नहीं करना चाहते हैं, मतलब सेटल डाउन नहीं होना चाहते हैं। मे बी आप रेडी हैं सेटल डाउन होने के लिए, वो रेडी नहीं है। मे बी आप में से कुछ लोगों के दरमियान कुछ और इशू हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि शादी ही हो, सब लोग शादी नहीं करना चाहते हैं ऑब्वियसली। आपके दरमियान कोई और इशू हो सकता है जिस पर आप लोग सेम पेज पर नहीं आ पा रहे हैं, तो उसके लिए आपके पर्सन को थोड़ा सा टाइम और चाहिए। वो थोड़ा सा माइंड मेकअप करना चाहते हैं, थोड़ा और चीज़ों को समझना चाहते हैं। सो बेसिकली मुझे ये फ़ील हो रहा है कि ये जिनसे आप डील कर रहे हैं, ये इंसान आपके साथ ऑनेस्ट होना चाहते हैं, ये इंसान ऑनेस्टली आपके साथ चीज़ें डिस्कस करते हैं, जो भी उनके ख़यालात हैं। ये इंसान बेसिकली आपको किसी भी तरह से let down नहीं करना चाहते हैं, यानी किसी भी तरह से आपको हर्ट नहीं करना चाहते हैं, आपके साथ अच्छा ही फेयर ही करना चाहते हैं बेसिकली। तो ये वही इंसान है जिनसे आप ऑलरेडी डील कर रहे हैं। अब इनकी आदतें क्या हैं ताकि आप ये डिटरमिन कर सकें कि हाँ ये आप ही की रीडिंग है और ये आप ही के पर्सन हैं। ये इंसान थोड़े मूडी लगते हैं मुझे। आ, ये इंसान, इनकी बातों में कड़वाहट हो सकती है, समटाइम्स कोल्ड बिहेव कर सकते हैं, समटाइम्स बहुत एनर्जी भी होती है इनके अंदर, समटाइम्स बहुत एडवेंचरस, बहुत कूल, बहुत मतलब इस तरह का होता है उनका बिहेवियर, समटाइम्स बहुत प्रैक्टिकल। तो बहुत से फेजेस आते रहते हैं उनके ऊपर। इट ऑल डिपेंड्स कि उनका मूड कैसा है और उस हिसाब से फिर वो डील करते हैं आपके साथ।
तो ये इंसान बेसिकली मुझे मूडी लग रहे हैं जिनसे आप डील कर रहे हैं, बट जो एक मेन चीज़ है ना इनकी, वो ये है कि ये इंसान ऑनेस्ट हैं, ये इंसान साफ़ बात करते हैं, चाहे कड़वी लगे, चाहे अच्छी लगे, बुरी लगे, लेकिन इनकी कोशिश ये होती है कि ये ऑनेस्ट हों, क्लैरिटी के साथ चलें, सच बोलकर, विजडम के साथ, दिमाग को भी यूज़ करें, जज्बात से ना चलें। बाकी वो आपके साथ एडवेंचर भी करना चाहते हैं, आपके साथ एक्सप्लोर भी करना चाहते हैं, थोड़ा आज़ाद भी रहना चाहते हैं, उनको कंट्रोल होना पसंद नहीं है। चाहे फ़ीमेल भी है ना, अगर आप फ़ीमेल के लिए देख रहे हैं, उनको बिल्कुल कंट्रोल होना पसंद नहीं है। उनको पसंद है कि उनकी अपनी एक इंडिपेंडेंट लाइफ हो, अपने गोल्स, अपना एडवेंचर, अपने फ्रेंड्स में हैंग आउट करना, बाहर जाना, ये चीज़ें उनको पसंद हैं। ये जो इंसान आपको परस्यू करने वाले हैं, ये सारी उनकी ट्रेट्स हैं। अब इनमें से कोई सोशल मीडिया पर हो सकता है जिनसे आप डील कर रहे हैं, हो सकता है लिटरली स्टार हैं, इनके बहुत से फॉलोअर्स हैं, इन्फ्लुएंसर हो सकते हैं, मोटिवेशनल स्पीकर, कुछ भी इस तरह का हो सकता है, इवन टैरो रीडर हो सकता है, आप हो सकते हैं। तो आप में से कुछ लोगों का ये हो सकता है कि वो एक बिल्कुल डिफरेंट फील्ड में हैं, आप एक बिल्कुल डिफरेंट फील्ड में हैं, काम कर रहे हैं। तो बेसिकली जो ग्रुप थ्री आप लोगों के लिए मुझे ये लग रहा है कि आप दोनों काम करते हैं, मेल फीमेल इस रिलेशनशिप में दोनों काम करते हैं, दोनों इंडिपेंडेंट हैं और दोनों एक दूसरे से प्यार भी करते हैं, दोनों सीरियस भी हैं कनेक्शन के लिए। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ मुझे नज़र आ रही है आपके इस कनेक्शन में। सो लेट्स फाइंड आउट कि ये इंसान, इनके साथ आपका कौन सा मंथ आगे आने वाला सिग्निफिकेंट हो सकता है, जिसमें ओ ओ वाओ, मई मई आपके लिए इम्पोर्टेंट मंथ हो सकता है आने वाला, उसमें कुछ ख़ास हो सकता है मई में। अब देख लीजिए, ज़ाहिर है सबके लिए डिफरेंट होगा, कुछ लोगों की कम्युनिकेशन, कुछ लोगों का रिकन्सिलिएशन हो सकता है मई में, किसी की शादी हो सकती है। <clears throat> शादी का जिक्र मैं बहुत करती हूँ <laughs> क्योंकि शादी का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है, इसलिए जब भी मुझे कोई शादी का कार्ड नज़र आता है मैं ज़रूर ये वाला मैसेज शादी का दे देती हूँ अगर आए तो, क्योंकि इस हवाले से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन किया जाता है। 95% शादी के क्वेश्चंस आते हैं। ओ वाओ, हमारे पास तीन कार्ड्स आ गए, एक मैं इंटुएटिवली निकाल लूँगी, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन। तो इसके ऊपर है wow butterfly, a change for the better. So maybe ये इंसान चेंज हो रहे हैं, अपने लाइफस्टाइल में चेंज लेकर आ रहे हैं, आपकी लाइफ चेंज हो रही है, चेंज होने वाला है, आप एक डिफरेंट फेज़ में जाने वाले हैं लाइफ के, और आपको बहुत ज़्यादा बटरफ्लाइज नज़र आएंगी। बटरफ्लाई का मतलब ही ट्रांसफॉर्मेशन है कि एक फेज़ से निकल के दूसरे में आप जा रहे हैं, ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं, चेंज हो रही है ज़िंदगी और बेहतर की तरफ जा रही है, बेहतरी आ रही है लाइफ में। Then we have camel, preserve and you will overcome problems. अब इसमें बहुत सी चीज़ें आ जाती हैं कि कभी कभार खामोश रहने से आप बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स को ओवरकम कर लेते हैं, कभी कभार आप थोड़े सी पैसे सेव करके बहुत सी प्रॉब्लम से बच जाते हैं। तो आप देख लीजिए कि आपको यहाँ पर क्या चीज़ सेव करनी है।
Next we have candle, you will be shown the way. Wow, so आपको रास्ता मिल जाएगा, आपको डायरेक्शन मिल जाएगी, आप परेशान ना हो। हो सकता है आपको कैंडल्स का बहुत शौक है, कैंडल लाइट डिनर, वैसे ही आपको कैंडल्स का हो सकता है कि बहुत शौक हो। फिर जिन कैंडल्स पर इंटेंशंस होती हैं, सेंटेड कैंडल्स घर में चलाने का हो सकता है आपको शौक हो। बट इस पे लिखा है you will be shown the way, आपको रास्ता मिल जाएगा, आपको डायरेक्शन मिल जाएगी। अगर आप अभी कंफ्यूज है ना कि हम कहाँ जा रहे हैं, क्या हो रहा है ज़िंदगी में, आपको रास्ता मिल जाएगा और लाइफ ट्रांसफॉर्म होने वाली है। And then hat, you will be playing a different role. Hmm, तो कुछ डिफरेंट होने वाला है। जो अभी रोल प्ले कर रहे हैं आप, उससे डिफरेंट होने वाला है आपका रोल। हो सकता है कि आप पहले एक सिंगल लाइफ जी रहे थे और अब आप एक वाइफ या एक हस्बैंड के तौर पर रोल प्ले करेंगे। जिम्मेदारी आने वाली है आपके ऊपर, एक नई जिम्मेदारी, एक नया पाथ, ज़िंदगी की नई शुरुआत। फिर से शादी की बात मैं करने लग गई हूँ। सो इससे मेरे जहन में ये एक स्पेसिफिक मैसेज आया है, बट uh, आप देख लीजिए आपसे ये मैसेज कैसे रेजोनेट कर रहा है। You will be playing a different role, a change for the better and you will be shown the way. सारी चीज़ें इशारा कर रही हैं कि ज़िंदगी का एक नया चैप्टर मई में हो सकता है कि आपका शुरू हो रहा है आपके इन्हीं पर्सन के साथ। हो सकता है कि लिटरली शादी होने वाली है और आपने सिंगल टाइम, जाहिर है कि डिफरेंट अंदाज में इंसान गुजारता है, फिर शादी के बाद रोल डिफरेंट हो जाता है, जिम्मेदारी आ जाती है, तो इसलिए भी you will be playing a different role, इसका ये मतलब हो सकता है। बट इसी सिचुएशन में हो सकता है you will be playing a different role. अभी आपके पर्सन में भी आपको बहुत ज़्यादा सीरियसली नहीं ले रहे हैं, but but with time you will be playing a different role. आप लीड कर रहे होंगे इस कनेक्शन में, ये भी हो सकता है। सो ये डिफरेंट मैसेजेस आ रहे हैं, let's find out more. Okay, एक कार्ड हमारे पास आ गया है और इस पर लिखा है let your heart lead you, you hold an internal road map. Wow, number 22, internal road map and you will be shown the way. अपने दिल को फॉलो करें, आपका दिल आपको लीड करेगा, आपके दिल को पता है क्या होना है, क्या होना चाहिए। So just follow your heart, इसका ये मैसेज है। और फिर आपके पर्सन भी यही कुछ करेंगे, अपने दिल को फॉलो करेंगे इस सिचुएशन में। तो आपके दिल को पता है, आपका दिल सबसे बड़ा गवाह है, आपके दिल को पता है चीज़ें कहाँ जा रही हैं, कहाँ नहीं जा रही हैं। सो कुछ है जो आपकी इंटुइशन, आपका दिल जानता है, उसी को फॉलो करें। जो आपका दिल कहता है ना, वही आपने करना है। अगर दिल कहता है कि इंतज़ार करना है तो करें, दिल कहता है कि मूव ऑन करो तो करें। We have separation, तो ये स्पेसिफिक मैसेज सबके लिए नहीं है, आप में से कुछ लोगों की सेपरेशन हो सकता है चल रही है इस वक्त। मई तक आप लोगों का रिकन्सिलिएशन हो जाएगा। मई वैसे बहुत दूर है, मुझे उससे पहले ही लग रहा है कि रिकन्सिलिएशन आपका हो जाएगा।
जिनकी सेपरेशन चल रही है। यूनियन हो सकता है, पैचअप हो सकता है। तो ये आपके कोई एक्स हो सकते हैं या वो इंसान जिनसे भी रिसेंटली आपकी लड़ाई हुई है। Healing family issues, your love life benefits as you forgive your parents. हो सकता है आपके पर्सन की लाइफ में एक पेरेंट्स से रिलेटेड ट्रॉमा है, पेरेंट्स की अलहदगी हो गई जब वो बहुत छोटे थे, पेरेंट्स बहुत ज़्यादा लड़ते थे, इस वजह से ये इंसान थोड़े से डरते भी हैं ज़िंदगी में आगे बढ़ने से, रिलेशनशिप्स बनाने से, बिकॉज़ उन्होंने बड़े एक टॉक्सिक में भी इन्वायरमेंट देखा है और उन्होंने इसके लिए मे बी अपने पेरेंट्स में से किसी एक को फॉरगिव नहीं किया है। So it is very important कि वो इस चीज़ को ख़त्म करें, मतलब अपने पेरेंट्स को माफ़ कर दें, कोई भी ट्रॉमा है उसको हील कर लें। ये इम्पॉर्टेंट है, आप लोगों के इस कनेक्शन पर अफेक्ट हो रही है, ये चीज़ कर रही है इस कनेक्शन को अफेक्ट। ये आपका भी हो सकता है इशू। तो इसमें लिखा है हीलिंग फैमिली इश्यूज़, तो हो सकता है कि ये इंसान ये रियलाइज़ करें कि यह सब मुझे हील करना चाहिए एज एन अडल्ट, मेरी ये ज़िम्मेदारी है कि मैं इस चीज़ को हील करूं क्योंकि इससे मेरे बाकी रिलेशनशिप्स अफेक्ट हो रहे हैं। तो ये इंसान उस चीज़ को हील करेंगे। ये एक एक्स्ट्रा मैसेज भी आ रहा है जिनसे आप डील कर रहे हैं, हो सकता है आपको कंफर्म हो जाए कि हाँ ये तो मेरा ही पर्सन है। सो, अब हम आपके येस एंड नो क्वेश्चन पर आएंगे और साथ आपके लिए लेटर्स और नंबर्स होंगे। तो ये फ्रेंड्स आपके एक्स हो सकते हैं या करंट पार्टनर जो आपको परस्यू करने वाले हैं। सो, अगर अभी तक आप लोगों ने मुझे मेरे सेकंड चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा मेरे सेकंड चैनल का। ये वीडियो देखकर आपने वहाँ पर जाकर सब्सक्राइब करना है। हर मंडे को वहाँ पर वीकली रीडिंग आती है स्टार साइंस के हिसाब से, डेडिकेटेड चैनल है। वहाँ पर मैं अभी एक ही वीडियो डालती हूँ मंडे को, हर मंडे को आती है। और मंथली रीडिंग्स भी आ रही हैं वहाँ पर ज़ोडिएक साइंस के हिसाब से, तो ज़रूर मुझे वहाँ पर आप लोगों ने सब्सक्राइब कर लेना है। जितना प्यार आपने यहाँ दिया है वहाँ पर भी देना है। जब आप लोग वहाँ पर ज़्यादा तादाद में आ जाएंगे तो मैं वहाँ पर ज़्यादा एक्टिव हो जाऊँगी, वहाँ पर मैं लाइव भी आऊँगी, इस चैनल पर भी आऊँगी। तो बहुत कुछ सोचा हुआ है मैंने, आप लोग दें मेरा साथ। सो शुरू करते हैं आपके येस एंड नो क्वेश्चन को। Three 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 five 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 R eight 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 nine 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 U T X, फिर है C M U I G E K Y, no way L. आपका आंसर आया है no way, it's a no.
फिर है one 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 R E sorry F A Q number six H T L S F G and O. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं वीडियो को पॉज करके। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, आपने मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल नहीं जाना है। और यस, सेकंड चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर भी मुझको सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिए। Thank you so much advance में आप लोगों को, और जिन लोगों ने ऑलरेडी किया हुआ है उनको भी। सो, मेरी आप सबके लिए दुआ है, आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, new love, true love, even जो भी आपका ड्रीम है लव के अलावा, वो सब आप अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करें, क्योंकि आप एब्सोल्युटली डिज़र्व करते हैं। हमेशा जो चीज़ मांगते हैं इस हक से मांगा करें और ये सोच कर मांगा करें कि आप डिज़र्व करते हैं। सो फिर आपको वो चीज़ मिलेगी, मैनिफेस्ट होगी। अपने सेल्फ कॉन्सेप्ट पर ज़रूर काम करें। कोई और इंसान कुछ भी कहे, अपने ऊपर यकीन करें, बिलीव करें, और फिर आप हर चीज़ अचीव करेंगे ज़िंदगी में। So again thank you so much for watching. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। Love you lots, bye bye.